गुड मॉर्निंग बच्चों, आज मैं आपको class 10th नगीन प्रकाशन का प्रश्नावली 1A का प्रश्न क्रमांक संख्या 7 कराने जा रही हूँ बच्चों। पहले के क्वेश्चंस मैंने पहले के वीडियो में डाल दिए हैं, आप वहाँ जाकर देख लेना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। देखो क्वेश्चन है हमारे पास, वह बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए जिससे एक सौ नवासी और दो सौ उनचास को भाग करने पर शेषफल प्रत्येक दशा में 9 हो जाए। अब आपके पास देखो बड़ी क्या क्वेश्चन ने पूछा है, बड़ी से बड़ी संख्या। जब भी बड़ी से बड़ी संख्या पूछे तो मासा निकाल लेना होता है, लेकिन अब इन्होंने दिया है कि शेषफल आपका प्रत्येक दशा में 9 हो, तो क्या करोगे, इस एक सौ नवासी और दो सौ उनचास में से सबसे पहले 9 को भाग दे दो। यहाँ देखो एक सौ उनचास यहाँ लिख दो आप, वन एट्टी नाइन माइनस नौ, इसमें एक सौ नवासी में से 9 माइनस कर दिया तो बचा 180। ऐसे ही यहाँ पर दो सौ उनचास में से भी आप 9 माइनस कर दो तो आपके पास बचा 240। अब ये दो नंबर आपके पास मिल गए। इन दो नंबर में बड़ा नंबर कौन सा है, बड़ा नंबर, जो बड़ा नंबर है उसकी साइड एरो का निशान बड़ा वाला लगा दो ये, और छोटा नंबर ऐसे, यानी आपको पता चल गया ये बड़ा नंबर है, ये छोटा नंबर है। अब इसका भाग विधि से हम मासा निकालेंगे। कैसे, ये छोटे नंबर को आप बाहर कर दो, यानी 180 बाहर कर दिया, 240 अंदर कर दिया। अब 180 वन ज़ा 180 हो गया, घटा दो, घटा दिए तो आपके पास बचा, देखो यहाँ 0 में से 0, यहाँ 14, 14 में से 8 माइनस हुआ तो बचा 6, यहाँ 1 में से 1 कट गया। अब ये 180, यहाँ 180 उतार लो, ये आपने 180 उतार लिया। अब देखो तब तक हमें निकालना होता है तब तक नीचे 0 ना आ जाए। अब देखो सिक्सटी थ्री ज़ा आपका 180 हो गया, सिक्सटी थ्री ज़ा एक सौ अस्सी, ये कट गया पूरा, यानी इसका आपके पास एच सी एफ क्या मिल गया, मासा आपको मिल गया 60। अब क्वेश्चन में इन्होंने क्या पूछा था, यहाँ आप लिख दो कि एच सी एफ बराबर किसका, वन वन एट्टी और दूसरा 240 का कितना हो गया, वो हो गया आपके पास 60। तो क्वेश्चन में इन्होंने पूछा है बड़ी से बड़ी संख्या ना, यानी यहाँ लिख दो अतः वह बड़ी से बड़ी संख्या, बड़ी से बड़ी संख्या 60 होगी जो 189 और दो सौ टू फोर्टी नाइन को पूरी तरीके से विभाजित कर सके। हाँ, को पूरी तरह से विभाजित कर सके। बच्चों, वीडियो को आप चाहे स्क्रीनशॉट निकाल लो, चाहे वीडियो को पॉज करके उसको नोट कर लो। मैं ऐसे ही सारे क्वेश्चंस आपको देती रहूँगी। मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और सब्सक्राइब करना। बाय बच्चों।